आज के इस वीडियो लेक्चर में मैं आपको टोटल फोर ट्रिक्स एंड कंसेप्ट दूँगा जिससे आप प्रियोडिक टेबल में आयोनाईजेशन एनर्जी से आने वाले किसी भी प्रावलम को 20 सेकेंड के अंदर में कर लोगे तो ध्यान से देखो पॉइंट नमबर वन कि आयोनाईजेशन एनर्जी, आयोनाईजेशन पोटेंशियल, आयोनाईजेशन इंथेल्पी सब एक ही बात है इसको ऐसे भी रिप्रेजेंट कर सकता है आई या आई पी से या डेल्टा हेच आई डैट मिस आयोनाईजेशन इंथेल्पी तो इसमें ती second point की जो atom आपको लेना है ध्यान दे atom वो तो isolated होना चाहिए that means उसका किसी से कोई bond नहीं होना चाहिए and gas phase में होना चाहिए क्यों क्यों क्योंकि gas phase में electron को निकालना सबसे easy होता है next point की energy के बारे में क्या है तो energy आपको देना परेगा in होगा required होगी और इसलिए यह always एक इंडो थर्मिक होगा always इंडो थर्मिक होंगे that means delta H positive sciences का लिखना है क्लिए है point point number two that is trend trend का यह मतलब है कि generally हम बात कर रहे हैं there may be some exception जो हम बात करेंगे तो left to right that means जब periodic table में left से right जाएंगे तो increase होगा क्यों क्योंकि size क्या होता है decrease होता है right और top to bottom में जब उपर से नीचे जा रहे हैं तो क्या होगा decrease क्यों क्योंकि size होता है increase इसको याद रखना बहुत easy है top to bottom that means क्या होगा आप decrease हो पहले top पे थे आप bottom में क्यों क्यों क्योंकि जब positive charge से that means nucleus से electron काफी close होगा तो उसके force of attraction जादा होगा तो हमें energy जादा देना परेगा उसको निकानने के लिए लेकिन nucleus से अगर electron दूर होगा तो इसके force of attraction कम होगा तो हमें कम energy देनी परेगी इसलिए size बरने के वज़ा से top to bottom में decrease होता है size कम होने के वज़ा से left to right में increase होता है तो इस point को ध्यान रखना है ऐसा नहीं कि सिरिफ size ही एक factor है there may be some other factor but major important factor size है point number 3 that is very very important कि अगर मैं एक element लिया और उसमें electron का इस तरीके से हमने दिखाया तो यह outer mass shell के यह electron है यह 3 और यह inner shell के है तो पहला electron जब मैं remove करूंगा तो उसको बोलूंगा I1 फिर जब यह निकल चुगा होगा इसको निकालेंगे तो बोलेंगे I2 second ion energy मतलब second निकल रहे हैं फ इसको बोलेंगे I3 that means तीसरा electron निकल रहे हैं फिर यह जब तीरों निकल जाएंगे तो inner shell में आप पहुँझ जाएंगे और यहां से निकलेंगे तो I4 and so on तो मैंने यहां पर लिया है कि I1 suppose करते हैं XYZM ऐसे भी दे सकता है या कुछ value दे देगा ऐसा नहीं कि यह value आपको य ज्यादा I2 उससे ज्यादा I3 उससे ज्यादा I4 and so on यह always होगा इसमें को एक्सेप्शन नहीं है always आयना से इनर्जी जो है वो इंडो थर्मिक प्रोसेस है तो energy increase होती जाएगी आपको क्या करना पड़ेगा always gap को देखना है दो के बीच का तो अगर आप ध्यां से देखो तो यहाँ पर gap 300 का है यहाँ पर 200 का है यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो gap होगा जो high gap होगा उससे आपको valence electron के बारे पता लग जाएगा जैसे इस case में सबसे ज़्यादा gap 3rd और 4th के बीच में that means 3rd electron तक निकालना हमारे लिए easy है इसलिए valence electron यहाँ पर बात करेंगे तो 3rd हो जाएगा जिन दो के बीच गैप मिलेगा तो वहाँ सबको पता लग जाएगा सेम चीज उससे हमें period block group यह सब के बारे पता लग सकता है जैसे valence cell में 3 electron है तो इसका जो group होगा वह group number 13 हो सकता है ब्लॉक की बात करेंगे तो पीवलोक में आ करेंगे तो इस step से इस पर best question पूछ आ सकता है सिर्फ यह point रखना value कैसे आया वह important नहीं है just change आपको देखना है कि सबस्यादा gap कहां पर हो रहा है right and point number 4 that is very very important कि अगर कहीं पर half field configuration हो रहा है तो वहां पर half field वाले का आने से energy ज्यादा हो जाता और यह कहां पर लगाना आपक लिखाओं that means 15 वाले का जादा हो जाएगा 16 वाले से but trend के according 16 का जादा होना चाहिए but देरेज में एकसेप्षन तो 15 का जञदा है that means कहीं पर अगर P में 3 एलक्टरॉन दिख रहा है तो उसका जादा होगा P4 से वैसे ही कहीं पर D में 5 एलक्टरॉन दिख रहा है तो उसका जा होते हैं 13 वाले में S में 2 और P में 1 है तो यह ग्रूप 2 वाले fulfilled हैं तो यह दोनों पॉइंट आपको एकदम ध्यान में रखना है यही रिजन है कि यह दोनों मैंने लिस्ट आउट किया है इसको एकदम ध्यान में रखना है लिथियम से ज्यादा परावण होना चाहिए लेंकिन यहां पर उल्टा हो गया तो बस यहां दियान रहन रखना है कियो हो क्योंकि करना है यह यहां पर करना है और यहां परaction कारवन अपनी जगह पर ठीक है oxygen nitrogen फिर से प्रावल्म है क्यों क्योंकि nitrogen फिर से आपका half field बार हो गया तो half field का ज़्यादा कर दाना है next nearest से अपने पीछे वाले से तो ज़्यादा हो गई next nearest से भी ज़्यादा करना है fluorine और always noble gas सबसे ज़्यादा होगा क्योंकि उसमें पूरा full field है right तो noble gas को always highest में रखना है वैसे ही अगर मैं third period में जाओ तो sodium aluminium पहले आ गया magnesium बाद में यहां पर प्रॉलम होई वही किसकी वज़ा से full field configuration होने की वज़ा से और sulfur और phosphorus में फिर से problem होई क्यों क्योंकि half field बाकि आरगन तो सबसे ज़्यादा हो गई क्यों क्योंकि noble gas है तो यह चार पॉइंट अच्छे से समझे लेना बैटा इससे बाहर कुछ नहीं है ना उग्यान की बात और that is very important यहां पर जो भी बात करेंगे हम वो exception ही होगा जैसे point number one कि group 13 और 14 में exception है और exception कैसा है down the group जाने पर we know की आयना से नेरजी decrease होती है तो carbon का सबसे ज़्यादा होगा right उससे कम silicon उससे कम germanium उसके बाद lead और tin में exception है होना चाहिए किसका ज़्यादा tin का lead का कम होना चाहिए क्योंकि down the group है but lead का ज़्यादा होता है 10 से तो यह ध्यान रखना और जहां पर exception बता रहें वहीं पर तो group number 13 में जो last वाला है वो second last से ज़्यादा हो जाता है जबकि उल्टा होना चाहिए वैसा ही 14 group में जो last वाला है वो second last से ज़्यादा हो जाता है that is exception तो यह ध्यान रखना है पॉइंट नमबर टू एगें ग्रूप नमबर 13 में कुछ ज़्यादा ही exception है वी नो की down the group जाने पर decrease होता है निस energy तो बॉराउन का सबस्याज ज़्यादा फिर एलमुनियम फिर गेलियम इंडियम थैलियम यह order होना चाहिए लेकिन वो order नहीं होता है order यह है और इस order को कैसे याद रखेंगे very simple आपको एक w बनाना है और थोड़ा style से कैसे तो ध्यान से देखो आपने यहाँ तक क्या यह आप यह वाले डंडे को थोड़ा नीचे खिर देना है नीचे होननी को जैसे यह ज़्यादा ऊपर नहीं जा पाएगा तो यहाँ से आपको क्लियरली दिख जाएगा सबसे उपर को नहीं आ रहा है बोराउन फिर उसके बाद को नहीं आ रहा है धियान से देखो 3 जो औरेड़ी बात भी कर रखे हैं कहीं पे भी half-filled configuration हो रहा है तो वो next nearest से उसका आने से ज़्यादा होगा और fulfill हो रहा है तो भी next nearest से ज़्यादा होगा for example nitrogen का ज़्यादा होगा oxygen से क्यों क्यों कि half-filled configuration है nitrogen के पीश अफसेल में 3 लक्रन है जबकि oxygen में 4 है वैसे ही full-filled वाला जैसे magnesium का ज़्यादा हो गया aluminium से but according to trend aluminium का ज़्यादा होना चाहिए लेकिन यहाँ पर यह है तो इस एफ पलस का अंतरब fluorine से एक निकल दिया तो actually में क्या हो गया oxygen और we know कि यह half-filled हो गया तो इसलिए इसका ज़्यादा होगा तो इस टाप से भी question पूछ आ सकते है पलस दे करके यह oxygen and fluorine की IE2 compare करो ऐसा दे दिया तो IE2 का अंतरब एक electron निकानने के बाद तो आप निकाल लिया करो एक electron निकानने के बाद यह nitrogen में convert हो जाएगा और convert हो जागा in the sense कि उसके जैसा electronic configuration हो जाएगा और fluorine oxygen जैसा हो जाएगा अब आपको easy है क्योंकि यह half-filled है तो इसका ज़्यादा होगा तो इसलिए question को carefully read करना है IE1 पूछ रहा है IE2 IE3 जहां भी half-filled या full-filled लगे तो लगाना आपको तो अब हम application की बात करते हैं now question number one में इस step से आपको element given थे और first ionization energy का order बताना है तो सबसे पहला अगर आप ध्यान से देखो तो यह सारे element left to right वाले है तो उसके order में लिख दो फिर आप compare करना है तो विनो lithium सबसे पहला आएगा तो lithium होगा lithium से ज़्यादा beryllium that is होगा और beryllium से ज़्यादा boron होना चाहिए but full-filled configuration होने के जासे तो beryllium को आगे करना पड़ेगा और boron को पीछे you know तो यहाँ पर exception था बस इसका ध्यान रखना है उसके बाद you know की carbon होगे फिर nitrogen oxygen में problem आएगा oxygen पहले आ जाएगा nitrogen बाद में due to half-filled बस half-filled full-filled का ध्यान रखना है then fluorine आएगे तो यह order हो जाएगा question number two में I1 sodium का ज़्यादा होगा magnesium से तो यह गलत statement हो जाएगा but magnesium का ज़्यादा होगा sodium से तो यह हो जाएगा correct क्यों क्योंकि एक तो left to right है और वैसे भी यहाँ पर by the way magnesium का size छोटा है sodium से तो size छोटा होगा तो even though magnesium का aluminium से भी बड़ा होता यह point ध्यान रखना था but अगर IE2 की बात करे IE2 मतलब एक electron निकानने के बाद तो NA किस में convert हो जाएगा NA plus और NA plus मतलब क्या हो गया neon एक तरीके से हो गया और MG किस में convert हो जाएगा that is NA में क्यों क्योंकि 11 electron हो गया इसलिए question को carefully read करना है first ion energy magnesium का जाद होगा but second आप NA का जाद हो जाएगा क्योंकि वह NA plus noble gas मागया तो इस part को ध्यान में रखना है similarly question number three में इस टैप से आपको value दे देगा और किसी एक का value पूछ लेगा तो यहां पर ध्यान देना है कि sodium से ज्यादा magnesium होगा that is okay magnesium से ज्यादा silicon होगा but magnesium aluminium में आपका मालूम है exception है यह fulfilled है तो इसका aluminium से भी ज्यादा होगा that means aluminium का इन दोनों के बीच में होगा 496 से तो ज्यादा होगा but 737 से कम होना चाहिए ऐसा कौन सा option है ध्यान से देखो तो यह न नहीं हो सकता तो इस टाप के भी logical question पूशे आता है value आपको यार ने रखना just logical thinking करना बेटा question number 4 में इस टाप से आपको electronic configuration दे सकता है तो जब भी इस टाप से आजा है तो पहले उस element को यह आप identify कर लो 3H2 मतलब यह magnesium है right यह 3H2 3P1 मतलब aluminium है यह आपका 3H2 3P3 मतलब phosphorus है और यह sulfur है तो वी नो इन दोनों में भी exception है और इन दोनों में भी exception है यह fulfill होने के जाए और यह half field होने के जाए यह जादा है और left to right में इन कीज़ होता है तो सबसे आपका C का हो जाएगा क्योंकि वह phosphorus होगा एक तरीके से फिर आपका D sulfur फिर इन दोनों में पहले A और last में कुछ mention नहीं हो तो हम पहला आइनेशन एनर्जी लेंगे जब तक वो न बोले कि 2 का compare करना 3 का तब तक आप 1 का करेंगे कभी-कभी question ऐसे पूछ लेगा कि यह आइनेशन एनर्जी का successive वाला value है तो valence electron कितने होंगे तो वह बताया था gap आप देखो यहां से यहां का यहां से यहां का और यहां से यहां का सबसे ज़्यादा gap अगर अब ध्यान से देखो तो इन दोनों के बीच है राइट क्यों क्यों कि यह 3000 का सपास है और यह 32,000 very big gap है यह इसका मतलब यह 3 electron करना हमारे लिए easy है तो valence electron 3 हो जाएगा इसलिए यह group number 13 का element हो सकता है यह भी पूछा आ सकता है अगर यह group number 13 का है that means suppose करते है aluminum होगा तो chlorine से react करेगा तो किस टाप का formula बनाएगा तो ALCL 3 इस टाप से पूछा जा सकता है metal होगा non metal होगा यह पूछा जा सकता है तो there are so many ways to ask any question in different ways right question number 6 में ionization energy का order बता हो तो we know left to right में increase होता है वैसे भी zinc एक तरह से D10 है right S2 है पूरा full field है तो zinc का सबसे ज्यादा होगा फिर उससे कम nickel इसमें D5 है half field है तो definitely manganese का ज्यादा होगा और titan हो यहाँ पे manganese को ज्यादा मत कर देना nickel से क्यों क्यों क्योंकि मैंने क्या बहले next nearest में लगा लगता है यहाँ पर iron है नहीं बागी में वो order नहीं चलता है just next nearest पर लगता है तो यह आनेस एनरजी का order हो जाएगा question number 7 में carbon nitrogen oxygen fluorine का second iron energy order को compare करना है तो देखो ऐसे question को कैसे करना है बहुत सारे बच्चे बहुत गलती करते हैं पहले second मतलब carbon से एक electron निकाल लो तो यह किस में convert हो जाएगा boron में right B' कर देता हो में nitrogen C' carbon हो जाएगा oxygen N' nitrogen हो जाएगा और fluorine O' जाएगा पहले ऐसे दिखा लो अब इसमें तुम्हें मालूम है left to right में increase होता है और half field fulfilled का ध्यान रखना है तो इसमें हमें मालूम है कि N' जो होगा वो सबसे ज़्यादा होगा O' और इन दोलों में nitrogen और B' कौन था carbon तो यह order हो जाएगा ionization energy का इस पांट को ध्यान में रखना है similarly question number 8 में इस type का अगर question आ जाए तो पहले इसको periodic table में कैसे हैं वैसे arrange कर ले you know argon है argon के इधर में sulfur है इसके नीचे selenium है right calcium आपका यहाँ पर है और नीचे में barium है तो you know left to right में increase होता है top to bottom में decrease होता है तो आपको एक idea मिल चुका है सबसे ज़्यादा ionization energy argon का होगा right फिर sulfur कांगे फिर selenium उससे कम calcium और सबसे कम barium का होगा क्योंकि metal है in general आप ध्यान रखना metal का कम होगा non metal का ज़्यादा होगा right similarly question number nine में again important है you know boron के period में fluorine होगा और sulfur जो होगा वो इधर कहीं पे होगा right और phosphorus यहाँ पे होगे तो यहाँ पे बच्चे गलती करते हैं ध्यान देना fluorine का तो सबसे ज़्यादा होगा sulfur phosphorus में you know phosphorus का ज़्यादा होगा लखना बॉरॉन का कम होगा question number 10 में incarnation energy order तो यह वही वाले है 14 ग्रूप वाले exception वाले तो दियान रखना है carbon सबसे ज़्यादा होगा silicon सुनो परभू में परभू पहले फिर सुनो बाद में तो यह order हो जाएगा तो यह 10 question हमने लिया है just सारे type के मैंने cover कर लिए और भी पी वाई क्यों question है सब इससे मिलते जुलते होंगे वह आप कर सकते हो और आप देखेंगे आपका question easily बने को thank you